नमस्कार। आकाशवाणी की राष्ट्रीय साहित्यिक पत्रिका साहित्य भारती में आपका स्वागत है। मैं मनोज माइंडकर।
और मैं हूँ नवोदिता मिश्रा।
कुछ दिन बाद ही 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस के रूप में मनाता है। पर्यावरण को लेकर हमें अपने आसपास की सकारात्मक अभियान चलाने चाहिए और ये निरंतर करने वाला काम है। आप इस बार सबको साथ जोड़कर स्वच्छता और वृक्षारोपण के लिए कुछ प्रयास जरूर करें।
विश्व पर्यावरण दिवस हर पृथ्वीवासी को सोचने पर मजबूर तो करता ही है और ये एक ऐसा विषय है जो विज्ञान और संस्कृति दोनों ही प्रिज्म से समान रूप से देखा आंका जा सकता है। कोई आश्चर्य की बात नहीं कि इन दोनों धाराओं का उत्कृष्ट निचोड़ हमें मिलता है हमारे अस्तित्व से जुड़े इस अहम विषय पर किए गए लेखन में, यानी विविध लेखों, जर्नल्स और पुस्तकों में।
और क्यों न हो, सामूहिक जन चेतना के लिहाज से लेखन वांग्मय एक ऐसी विधा है जो आम व्यक्ति तक आसानी से प्रभावी रूप से पहुँचती है। अपनी विशिष्ट शब्द शैली से पाठकों को अवगत और प्रेरित भी करती है और समग्र भारतीय साहित्य धारा में आदिकाल से ही प्रकृति पर्यावरण के प्रति प्रेम भावना के अनुपम उदाहरण मिलते हैं। हर दौर में परोक्ष अपरोक्ष इन प्रयासों ने इस महत्वपूर्ण मुद्दे पर जन जागृति का कार्य किया।
पिछले कुछ दशकों में इस दिशा में किया गया दो विभूतियों का अतुलनीय कार्य अनायास याद आता है और वो हैं पर्यावरणविद, चिंतक और लेखक सर्वश्री सुंदरलाल बहुगुणा और अनुपम मिश्र। उनका लेखन और उनके कार्य पर किया गया लेखन एक ओर पाठक को उनके गहन चिंतन और अभिव्यक्ति से अवगत कराता है, वहीं दूसरी ओर इस दिशा में सक्रिय होने की प्रेरणा भी देता है।
उदाहरण के तौर पर सुंदरलाल बहुगुणा की लिखी दो किताबें याद आती हैं। 2007 में प्रकाशित धरती की पुकार और 2009 में प्रकाशित द रोड टू सर्वाइवल। विकास और पर्यावरण के अंतर संबंध को इन पुस्तकों में बहुत ही मार्मिक अंदाज में टटोला गया है।
और कोई कैसे भूल सकता है अनुपम मिश्र की लिखी अनेक पुस्तकों में से दो कालजयी कृतियाँ, आज भी खरे हैं तालाब और राजस्थान की रजत बूंदें। एक बात कहें, अनुपम मिश्र का जन्म वर्धा में हुआ था। इस तथ्य का उनकी लेखन शैली की सरलता और सादगी के साथ क्या अंतर संबंध हो सकता है, इसका जवाब कोई भी दे सकता है जिसने गांधी जी का लेखन पढ़ा हो।
सार्थक लेखन कितना प्रेरणादायी होता है, इसका अंदाजा हम इस बात से लगा सकते हैं कि आज युवा पीढ़ी और बच्चे तक अपने अपने स्तर पर प्रकृति, पर्यावरण, वन्य जीव जैसे विषयों पर अवलोकनात्मक लेखन में सक्रिय हैं। इंटरनेट पर सर्च कीजिए। सुनते रहिए Sahitya Bharati.
ओडिशा की अपनी विशिष्ट समृद्ध साहित्यिक परंपरा रही है। हमारे लंबे स्वाधीनता संघर्ष के दौरान कई ओडिया साहित्यकारों ने महत्वपूर्ण भूमिका अदा की। देश प्रेम, राष्ट्र निर्माण और समाज नवरचना के परिप्रेक्ष्य में दो नाम अलख बन उभर आते हैं, खासतौर से जून के महीने में।
आज़ादी के अमृत महोत्सव में पत्रिका का सादर नमन इन विभूतियों को जिनके कार्य ने जन जागृति में बेजोड़ योगदान दिया। हम उल्लेख कर रहे हैं उत्कल व्यास कवि फ़कीर मोहन सेनापति और उत्कलमणि गोपबंधु दास का।
नमस्कार, मैं डॉक्टर नूतन सतपथी। फ़कीर मोहन सेनापति की उपन्यास छह माण आठ गुंठ दलित समाज की प्रताड़ना के माध्यम से समाज को सचेत करती है। मामू उपन्यास अंग्रेजी शासन के विरुद्ध साधारण नागरिक को सचेत करती है। प्रायश्चित माँ, माटी और मातृभूमि के प्रति युवा वर्ग के मन में प्रेम की धारा प्रवाहित करवाती है। लक्ष्मा मुसलमानों द्वारा शोषित वर्ग के मन में प्रतिशोध की भावना का द्योतक बनती है। एक आधार में कहें तो फ़कीर मोहन जी ने अपनी कृतियों में समाज सुधार की भावना को आधार बनाया है। यही समाज सुधार की भावना ही अप्रत्यक्ष रूप से राष्ट्र निर्माण का कार्य निर्वहन करती है।
मैं डॉक्टर संजय कुमार सिंह, अध्यक्ष हिंदी विभाग, राजेंद्र विश्वविद्यालय बलांगीर, ओडिशा। उत्कलमणि गोपबंधु दास का जन्म पुरी के सत्यवादी थाना के अंतर्गत सुआंडो ग्राम में 1877 ईस्वी में हुआ था। उनके समय को ओडिया साहित्य में सत्यवादी युग के रूप में जाना जाता है। उनकी कविताओं की मुख्य विशेषता सरलता एवं राष्ट्र चिंतन है। सन 1923 ईस्वी से 1924 तक गोपबंधु दास हजारीबाग जेल में राजनैतिक बंदी के रूप में सजा काट रहे थे। कारा कविता का सृजन इसी दौरान हुआ। इसमें दो दीर्घ कविताओं के साथ कुल तेरह कविताएँ संकलित हैं।
अकेलेपन में अपने साथ बातें करना, पुनः अपने क्रांतिकारी विचारों पर विचार करना, कभी विलाप करना तो कभी गौरवपूर्ण राष्ट्र पर मर मिट जाने की भावनाओं से भर जाना, दुखी होना, अंततः ईश्वर भक्ति से भर जाना एवं एक उन्नत भविष्य की आशा रखना इस पुस्तक कारा कविता का मूल स्वर है। कारा कविता गोपबंधु दास के काव्य प्रतिभा एवं राष्ट्र के प्रति सर्वस्व समर्पण की अनूठी रचना है। इसके संयोजन में तीन स्तर परिलक्षित होते हैं: अभिमान, आश्वासन एवं आत्मसमर्पण। व्यथित प्राण के अंतिम अश्रु नामक कविता में लिखते हैं, जिसका हिंदी अनुवाद कुछ इस तरह से है। जीवन क्या केवल निराशा का बालू है, मरु मरीचिका सी स्नेह प्रीति है, तब फिर कहो किस आशा से संसार में दूसरों के लिए मानव नित मरता है। आगे दूसरी कविता प्रेम का यह परिचय में लिखते हैं, नश्वर संसार में इस जीवन की गति क्षणभंगुर है, क्या यहाँ नरकी प्रीति। ऐसे संशय भरे प्रश्नों के बीच कवि कारा कविता में लिखते हैं कि अन्याय एवं अधर्म को जड़ से समाप्त कर देना चाहिए। विश्व का मिलन चित्र कविता में लिखते हैं, मेरे प्राणों के प्रेम प्रवाह में बहेगी धरा, होगा यह विश्व मेरे प्रेम से भरा। कारा कविता एक राष्ट्र रस परिपूर्ण, एक स्वदेश प्रेम से सराबोर काव्य ग्रंथ है। गोपबंधु दास जब तक राष्ट्र है एवं राष्ट्रीयता है, ओडिया साहित्य में सदा अमर रहेंगे।
उत्कल गौरव, स्वरांश सौजन्य, संतोष पिंग, आकाशवाणी संबलपुर।
पत्रिका के आरंभ में हमने भारतीय लेखन में प्रकृति पर्यावरण के बिंदुओं का जिक्र किया। इस पावन भूमि की दर्शन वांग्मय धारा में दो नाम ऐसे हैं जिनकी स्वर्णिम रचना धर्मिता को अलौकिक ही कहा जा सकता है। महाकवि कालिदास और संत कबीर दास का अतुलनीय कार्य आज और भी प्रासंगिक प्रतीत होता है।
विक्रम विश्वविद्यालय के पूर्व उपकुलपति डॉक्टर बालकृष्ण शर्मा कहते हैं,
महाकवि कालिदास भारतीय संस्कृति की दीप शिखा हैं। भारत का वांग्मय कालिदास साहित्य के बिना अपूर्ण है और महाकवि कालिदास के साहित्य में समग्र भारत का, उसकी संस्कृति का ऐसा चित्र एकाकार हुआ है जो अन्यत्र दुर्लभ है। महाकवि कालिदास की सात रचनाएं सर्वमान्य हैं। इनमें दो महाकाव्य रघुवंश और कुमार संभव, दो खंडकाव्य मेघदूत और ऋतुसंहार और तीन दृश्य काव्य या नाटक मालविकाग्निमित्र, विक्रमोर्वशीय और अभिज्ञान शाकुंतल सम्मिलित हैं। महाकवि कालिदास प्रकृति के भी अनन्य आराधक के रूप में हमारे समक्ष आते हैं। विद्वानों की एक परंपरा उन्हें प्रकृति का कवि भी कहती है। महाकवि कालिदास भगवान शिव को अपना आराध्य मानते हैं। महाकाल की नगरी में निवास करने के कारण यह एक सहज भी तथ्य है। महाकवि कालिदास ने अपने आराध्य भगवान शिव को अष्टमूर्ति शिव के रूप में देखा है। वे आठ मूर्तियां हैं, पांच महाभूत जिन्हें हम कहते हैं, खम वायु ज्वलनो ज्वलम क्षिति, आकाश, वायु, अग्नि, जल और पृथ्वी। ये पांच सूर्य और चंद्र तथा यजमान। यजमान अर्थात वह व्यक्ति जो यज्ञ करता है, हवन करता है। इन आठ मूर्तियों में अपने आराध्य शिव को भगवान ने देखा है। ये आठों मूर्तियां प्रकृति का ही तो रूप हैं और यही कारण है कि उनकी सारी रचनाओं में प्रकृति के सभी उपादानों के प्रति उनका प्रेम, या कहें आज की भाषा में तो पर्यावरण के प्रति उनका प्रेम हमें जगह जगह दिखाई देता है। और विशेष रूप से वृक्षों के प्रति उनका असाधारण अनुराग है। उनकी कोई ऐसी रचना नहीं है जिसमें वृक्षों के प्रति उनका समर्पण भाव दिखाई नहीं देता। रघुवंश महाकाव्य में जब राजा दिलीप नंदिनी गौ की रक्षा करते हुए हिमालय की गुफा में पहुंचते हैं और वहां पर एक सिंह उन्हें दिखाई देता है जिसके साथ उनकी चर्चा होती है, तो वह सिंह अपना परिचय इस रूप में देता है कि मैं अष्टमूर्ति शिव का वह दास हूं जिसे उन्होंने यहाँ इस सामने दिखाई देने वाले देवदारू वृक्ष की रक्षा के लिए नियुक्त किया है, क्योंकि पूर्व काल में एक हाथी ने जब इससे स्वयं को रगड़ा तो इसकी त्वचा निकल गई थी और उस घाव को पार्वती ने वैसे ही सहलाया था जैसे कि कार्तिकेय के शरीर पर किसी शत्रु सेना के प्रहार से उत्पन्न घाव हो। तात्पर्य यह कि शिव ने उसको अपना पुत्र माना है। यदि हम अभिज्ञान शाकुंतलम की चर्चा करें तो वहां शकुंतला का प्रथम दर्शन ही हमें वृक्षों को सींचते हुए दिखाई देता है और वहां यह कहा गया है कि शकुंतला के धर्मपिता कण्व के लिए वे वृक्ष शकुंतला के समान ही उसके भाइयों के जैसे हैं। इसके अतिरिक्त उनका ऋतुसंहार नाम का जो खंड काव्य है वह खंड काव्य तो पूरा ऋतुओं को ही समर्पित है। भारतवर्ष में जो छह ऋतुएं हैं उन छह ऋतुओं को कवि ने इतनी सूक्ष्मता से वहां रूपायित किया है कि वह उनके पर्यावरण प्रेम के गंभीर पक्ष को रेखांकित करता है। इसके साथ ही विक्रमोर्वशीय और मालविकाग्निमित्र नामक नाटकों में भी वृक्षों के दोहद की चर्चा है और उस दोहद चर्चा के माध्यम से वृक्षों के संवर्धन पोषण के प्रति महाकवि का आदर दिखाई पड़ता है। मेघदूत तो प्रकृति का ही काव्य है, जहां मेघ को दूत बनाकर रामगिरी से अलका तक की यात्रा का वर्णन किया गया है। इस पूरे वर्णन में इस देश की प्रमुख नदियों का, पर्वतों का और प्राकृतिक संसाधनों का जो सूक्ष्म विवेचन है वह महाकवि कालिदास की उस पर्यावरण योजना को, पर्यावरण के प्रति उनके अनुराग को व्यक्त करता है।
उड़ जाएगा, उड़ जाएगा, हंस अकेला उड़ जागा।
दीनदयाल उपाध्याय विश्वविद्यालय गोरखपुर के प्रोफेसर अरविंद त्रिपाठी के अनुसार,
कबीर हमारे पूर्वज कवि हैं जो प्रकृति और मनुष्य के रिश्ते को एकम एक मानते हैं। एक उनका दोहा है, बहुत ही प्रसिद्ध है। अब देखिए कि क्या बात है, बड़ा हुआ तो क्या हुआ, जैसे पेड़ खजूर, पंछी को छाया नहीं, फल लागत अति दूर। देखिए यहाँ प्रकृति का मानवीय इस्तेमाल है। प्रकृति कबीर के यहाँ अलग से नहीं है, उनके यहाँ जो है प्रकृति, पहाड़, नदियां, झरने, जितने भी अवयव हैं हमारे पर्यावरण के, वो सब मानवीय कारोबार से जुड़े हुए हैं। वह मनुष्य की चेतना से मनुष्य की बेहतरी के लिए जुड़ी हुई है। इसलिए कबीर की जो प्रकृति मूलक कविताओं का जो निहितार्थ है वह इस बात में निहित है कि वह प्रकृति और मनुष्य को एक साथ जोड़ते हैं। वो प्रकृति को सादगी की दृष्टि से देखने की पक्षपाती, पर्यावरण को सादगी, प्रकृति को छेड़ो मत। तो कहने का मतलब ये है कि प्रकृति का मनुष्य से जो गहरा रिश्ता है उसके एक प्रस्थान बिंदु की तरह भक्तिकाल के दौर में उनकी कविता को प्रकृति के उपकरण के रूप नहीं, जीवन द्रव्य के रूप में स्थापित करते हैं। उनकी दृष्टि छायावादी कवियों या मध्यकाल के कवियों से अलग है।
स्वरांश सौजन्य, संतोष अग्निहोत्री, आकाशवाणी इंदौर और दीपांकर मिश्र, आकाशवाणी गोरखपुर।
लौटते हैं वर्तमान पर। स्टूडियो से बाहर निकलकर नजर डालते हैं नव प्रकाशन पर।
सोलापुर से हाल ही में प्रकाशित कथा संग्रह अखिल भारतीय गांव सम्मेलन के शीर्षक ने यकायक ध्यान आकृष्ट किया। सरसरी निगाह डाली तो पाया कि इसकी विषय वस्तु मानवीय संबंधों संवेदनाओं को स्पर्श करती ही है, साथ साथ प्रदूषण पर्यावरण पर भी निगाह डालती है।
चलकर पूछते हैं संग्रह की लेखिका मराठी साहित्यकार लक्ष्मी कमल गेडाम से।
हम लक्ष्मी कमल जी से सबसे पहले ये पूछना चाहेंगे कि कथा संग्रह का नाम अखिल भारतीय गांव सम्मेलन रखने के पीछे उनकी मंशा क्या थी?
गली से दिल्ली तक बोलो। मेरा भी जीवन प्रवास अब तक गली से दिल्ली तक ही है। और गांव छोटा रहा तो वहाँ का प्रदूषण कैसा रहता, दिल्ली का प्रदूषण यानी जितना बड़ा गांव, जितना बड़ा शहर, महानगर, वैसी लोगों की वहाँ पे गाड़ी, प्रदूषण ज्यादा रहता वहाँ पे, तुम कितनी भी सुविधा करो। तो मैंने ये सोचा ये ऐसा है तो सबकी इसमें अब अपनी अपनी कहानी आनी चाहिए, सब इकट्ठे कैसे हो सकेंगे, तो इकट्ठे ऐसे होंगे कि उनका सम्मेलन कर दिया जाए और बस अखिल भारतीय गांव सम्मेलन नाम मैंने रख दिया।
हाँ। लक्ष्मी कमल जी से हमारा अगला सवाल ये है कि जैसा कि हम देख रहे हैं इस समय किताब हमारे हाथ में है, दो कथाएं इसमें हैं, एक तो है श्रममेव जयते और दूसरी है गोपाल शौर्य यानी गोपाल का शौर्य, और तीसरी है अखिल भारतीय गांव सम्मेलन। ये बताइए लक्ष्मी कमल जी कि पूरे संग्रह में मानवीय संबंध, मानवीय संवेदनाएं वो तो है ही, लेकिन आपने प्रकृति पर्यावरण का बिंदु भी इसमें लिया है, इसको कैसे जोड़ा है आप?
आ, इसमें ऐसा जोड़ा है कि जब दिल्ली में आने के बाद वो नवंबर 19 का एक प्रदूषण देखा मैंने, और उस टाइम ऐसा कहर हुआ था कि लोग दरवाजे खिड़कियां नहीं खोलते थे। गांव वाले लोग थे वो जो सर्विस के बहाने यहाँ आए थे और यहाँ उसका यानी बैठ गए, वो उसका मन लगा था। मगर जब ऐसा प्रदूषण आया तो वो सब अपने अपने गांव की तरफ भाग गए छुट्टियां लेके। सरकार, कुछ संस्था, इन लोगों ने भी बहुत सारे वो प्रदूषण हटाने के लिए वो हमेशा कुछ ना कुछ ऐसे करते हैं। तो फिर मेरे दिल में भी वो बात बैठ गई कि चलो कुछ तो करना है, और फिर ये लोग कैसे, तो वही ख्याल अपने दिल में। एक मराठी में कहावत है, लेखकू हिंडता बरा, मराठी में बोलते हैं तज्ञ लोग। तो उसका मतलब ये है कि लिखने वाला, लेखक, कवि, ये जो लोग है ये हमेशा घुमंतु रहना चाहिए, आज यहाँ कल यहाँ, उसको सब चीजें मालूम पड़ती। फिर एक एक करके फिर बहुत सारे ख्याल दिल में आए।
अच्छा, ये बात बताइए, पढ़ते पढ़ते एक दिलचस्प बात सामने आई। अखिल भारतीय गांव सम्मेलन जो कथा है पहली आपकी, उसमें मैंने पहली बार देखा कि दो शहर संवाद कर रहे हैं, तो उसके पीछे क्या आपका आशय था?
हाँ हाँ, तो इसमें मेरा आशय ऐसा है, दो शहर ही नहीं बल्कि इसमें क्या है, गांव, छोटा सा गांव, तो वो गांव भी बोल रहा है, वो अपनी व्यथा बोल रहा है, हर एक की अपनी व्यथा है इसमें। और फिर उसके हर एक के व्यथा के पीछे फिर देखा जाए, हर एक की अपनी व्यथा रहती है और हर एक को लगता है कि अपने से ये सुखी है। फिर सबने आपस में मिलजुल की और सबने मिलकर फिर एक ठहराव ठहराव किया कि अब क्या करना चाहिए। तो बोले इसमें किसी की कोई गलत नहीं है, आदमी प्रगत है वो तो प्रगत रहना ही है। फिर भी उन लोगों ने अब समन्वय, दोनों में सा सुवर्ण मध्य समन्वय वो आ, आना चाहिए उसमें, और वो जब आएगा इन्हें जंगल कटेंगे नहीं, प्रदूषण हटेगा, बाकी इतने कायदे कानून भी है वो तो जरूरी है, मगर थोड़ा सा रोक टोक करना और ये, ये सब बातों में एक गांव ने, राजधानी दिल्ली, महानगर मुंबई, इन सब ने ठराव जो किया आखिर का, जैसा अखिल भारतीय गांव सम्मेलन होता है और वहाँ आखिरी दिन में सूप बोलते हैं ना, वो समाप्ति के टाइम सूप बज रहा भी, तो इन लोगों ने भी ठराव करके वो सम्मेलन का सूप बजाया कि चलो आ, ये निसर्ग और सृष्टि दोनों बोलते हैं वहाँ उठकर, हाँ हाँ आदमी लोगों ने इसका ये करना चाहिए, समन्वय साधना चाहिए, और जब भी ये प्रदूषण हटेगा, पर्यावरण सही रहेगा, और यही आदमी के लिए यानी हर एक चराचर के, सृष्टि के चराचर के हर चीज के लिए ये अच्छा रहेगा।
मैं चलते चलते आपसे ये जरूर जानना चाहूंगा लक्ष्मी कमल जी कि मराठी साहित्य में निसर्ग प्रकृति को वैसे तो कई साहित्यकारों ने अपने अपने अंदाज में छुआ होगा, आपकी पसंद का कोई एक ऐसा व्यक्ति बताइए जिसने अपने साहित्य के माध्यम से।
तो मेरे तो ऐसे तो बहुत सारे हैं, मुझे लगता है हर एक साहित्य के दिल में कहीं तो भी वो निसर्ग आता ही है, मगर मेरे पसंद के अभी दो, किरण पुरंदरे जी, हाँ, उनका बहुत अच्छा काम चल रहा है, वो पक्षी तज्ञ भी है, लिखते भी है, निसर्ग का ख्याल भी रखते हैं। और मारुति चितमपल्ली जी है, वो तो बस जंगल के ही एक भाग हो गए थे, उनके तो बहुत सारे किताबें हैं उनके ऊपर, वो तो पक्षी की बोली जानते थे, जानवर की बोली जानते थे, इतना ही नहीं वो पेड़ पौधे की भी बोली जानते थे, जानते थे, मगर है अभी भी है। और उनके साथ कभी बैठो और उनके से सुनो तो आप तो दिन कैसा चला जाएगा, वो उनकी बातें इतनी दिलचस्प बातें, वो सुनने को ही दिल करता है, ये बोलते रहे अपन सुनते रहे। नाधो महानोर मराठी कवि, वो तो बस निसर्ग कवि है।
लक्ष्मी कमल जी, इस छोटी सी मुलाकात के लिए Sahitya Bharati की तरफ से आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दिल्ली निवासी मराठी साहित्यकार लक्ष्मी कमल गेड़ाम को आपने सुना। प्रस्तुति केंद्रीय हिंदी रूपक एकांश।
हमारे देश के लेखन का स्तर अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर भी पूरे सम्मान के साथ आंका जाता है। एक ओर गीतांजलि श्री रचित हिंदी उपन्यास रेत समाधि को अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया, वहीं दूसरी ओर देवगिरी महाविद्यालय औरंगाबाद के प्रोफेसर विष्णु पाटिल रचित एक शोध निबंध को इंटरनेशनल शॉ सोसाइटी द्वारा आयोजित परिषद बर्नार्ड शॉ इन यूरोप के लिए चयनित किया गया है।
औरंगाबाद से professor Vishnu Patil.
Shaw in Europe इस नाम की जो कॉन्फ्रेंस हो रही है कैसरस स्पेन में, वहाँ मैं अपना विचार जो Shaw in India in connection with Fabian society and language ये अपने विचार वहाँ मैं प्रस्तुत करूँगा। और इसके दो आयाम हैं जिसमें मैं जीबी शॉ जो है उनके बारे में हमेशा संशोधन हुआ है और वो संशोधन लिटरेचर या फिर उनके जो पर्सनल व्यूज़ है अबाउट इंडिया इसके ऊपर हुआ। लेकिन मैं अब शॉ का जो कनेक्शन है इंडिया के बारे में, जो सोशलिज्म, स्पेशली फेबियन सोशलिज्म के बारे में है, यही वो विचारधारा है जो नेहरू को प्रभावित कर गई। एनी बेजेंट, उन्होंने ये सोशलिज्म यहाँ फैलाया और फिर बहुत सारे लोग इससे जुड़े और इसी का जो अंतिम स्वरूप है जो हमारे पास डेमोक्रेटिक सोशलिज्म हमने अडॉप्ट किया। नेहरू एंड शॉ का कनेक्शन है जो है, जो अपने डेमोक्रेटिक सोशलिज्म या फिर जो हमने जिस तरह की इकोनॉमी अडॉप्ट की है तो उसका कनेक्शन ही डीपली मैं ये साबित करने वाला हूँ कि कैसे वो इंडिया के साथ जुड़े हैं और इसका जो रियलाइजेशन हुआ वो है फाइव ईयर प्लान, और जिस तरह से हमने कम्युनिज्म को अडॉप्ट न करते हुए डेमोक्रेटिक सोशलिज्म को अडॉप्ट किया। और लैंग्वेज के बारे में, जैसे अंग्रेजी का जो प्रसार है, जिस तरह से उसका एजुकेशन होना चाहिए, लैंग्वेज लर्निंग होनी चाहिए, इसके भी कुछ प्रॉब्लम्स है जो यूरोपियन कंट्रीज़ या फिर इवन इंग्लैंड में भी फेस किए जाते हैं। उसी के बारे में शॉ ने जो कुछ कहा है वही इंडिया के बारे में भी बहुत रिलेवेंट है। यही इसी के बारे में भी मैं अपने विचार रखूँगा वहाँ।
स्‍वरांश सौजन्य, जावेद खान, आकाशवाणी औरंगाबाद।
मानसून उतरा है जहरी खाल की पहाड़ियों पर, मानसून उतरा है। रातों रात भिगो गए बादल सलेटी छतों वाले कच्चे पक्के घरों को। रातों रात भिगो गए बादल सलेटी छतों वाले कच्चे पक्के घरों को रातों रात। सोधी भाप छोड़ गए।
लौटते हैं अपनी धरती पर। जनकवि नागार्जुन के योगदान को याद करते हुए पटना से लेखक ऋषिकेश सुलभ।
नागार्जुन भारतीय भाषाओं के शिखर कवि हैं। वे जन कवि हैं मूलतः। जो जन कवि होता है उसकी कविता में जनता की आकांक्षाएँ, जनता के दुख दर्द, जनता का संघर्ष, जनता का स्वप्न, जनता की लालसाएँ अभिव्यक्त होती हैं। उन्होंने अपनी कविता में जनता के संघर्ष को और जीवन के प्रति, मनुष्यता के प्रति जो स्वप्न हो सकता है उस स्वप्न को अभिव्यक्ति दी है। और उस अभिव्यक्ति में जिस भाषा का, जिस शिल्प का वे प्रयोग करते हैं वो अद्भुत है। वो जनता की अभिव्यक्ति के बिल्कुल निकट है। विशिष्टता ये है कि जन की भाषा में जन की बात करना यह सब कवि नहीं कर पाए, इसीलिए नागार्जुन जन कवि बने और आज भी उनकी कविताएँ आम जनता के बीच पढ़ी जाती हैं, गाई, सुनी जाती हैं। नागार्जुन ने गद्य भी बहुत प्रमुखता से लिखा। उनके उपन्यास बलचनमा को हिंदी का एक तरह से माना जाए तो सबसे ताकतवर और मौलिक और लगभग पहला आंचलिक उपन्यास माना जाता है। इस तरह एक पूरी की पूरी जो जीवन से जुड़े हुए साहित्य की जो परंपरा रही है, जन परंपरा रही है, नागार्जुन उस जन परंपरा के संवाहक रहे हैं। नागार्जुन का जो जीवन है वह जीवन भी यायावर का जीवन रहा है। यायावरी देश का शायद ही कोई ऐसा भाग होगा जहां नागार्जुन नहीं गए हों और जाकर के वहां के आम लोगों के बीच उन्होंने जीवन के दो चार दस बीस दिन न गुजारे हों। तो जनता से जो गहरा जुड़ाव था नागार्जुन का, वह उनकी कविता की मूल चेतना बना और उन्होंने यथार्थ को इसी तरह ग्रहण किया, बिल्कुल जनता के बीच जाकर, जनता के निकट जाकर, और तब उस यथार्थ को रचनात्मक यथार्थ में परिवर्तित किया, उसे अपनी भाषा और अपने शिल्प के बदौलत साहित्य में परिवर्तित किया।
जन कवि नागार्जुन। स्‍वरांश सौजन्य अनिल कुमार तिवारी और अलका प्रियदर्शिनी। आकाशवाणी पटना।
साथ ही पत्रिका का नमन देशभक्त विद्रोही कवि काजी नजरुल इस्लाम और नाटककार, लेखक, आलोचक और पत्रकार मुद्रा राक्षस के अनुपम योगदान को।
सुभाष चंद्र उर्फ मुद्रा राक्षस लंबे समय तक आकाशवाणी से भी जुड़े रहे।
हिंदी पत्रकारिता दिवस के परिप्रेक्ष्य में याद आते हैं वरिष्ठ प्रसारण कर्मी, लेखक और पत्रकार मधुकर लेले। पिछले सप्ताह उन्होंने इहलोक को अलविदा कह दिया। पत्रिका की ओर से उन्हें विनम्र श्रद्धांजलि।
पिछले दिनों संस्कृत साहित्य जगत को भी अपूरणीय क्षति हुई। प्रख्यात विद्वान रमाकांत शास्त्री और वागीश शास्त्री ने धरती पर अंतिम सांस ली। उनका कार्य नई पीढ़ियों का हमेशा मार्गदर्शन करता रहेगा।
कभी-कभी कोई ऐसी घटना होती है जो हमको बहुत ही गहन चिंतन करने को बाध्य करती है। मैं बलदेवानंद सागर आज ऐसी दो विभूतियों के बारे में अपनी भावांजलि व्यक्त करना चाहूंगा जिनका एक ही दिन यानी 11 मई को देह त्याग हुआ है। ये दोनों पद्मश्री विभूतियां थी और संस्कृत विद्या की महान साधना स्थली के उपासक के रूप में जानी जाती है। सर्वप्रथम मैं काशी निवासी आचार्य महामहोपाध्याय पद्मश्री श्री भगीरथ प्रसाद त्रिपाठी जी, जिनको वागीश शास्त्री जी के नाम से सब लोग जानते हैं, उनके पुण्य स्मरण में अपनी भावांजलि देना चाहूंगा। जब उनको पद्मश्री सम्मान मिला उस समय आकाशवाणी के इसी स्टूडियो में संस्कृत सौरभम कार्यक्रम के लिए मुझे उनसे बातचीत करने का अवसर मिला था। बहुत ही सरल सीधा व्यक्तित्व था उनका और दिन रात संस्कृत साधना में वे व्यस्त रहते थे। उनको पद्मश्री सम्मान, उनकी जो एक विशिष्ट उपलब्धि वाग योग, उसके कारण दिया गया। वैसे तो संस्कृत के अनेक शास्त्रों के वे विद्वान थे, मर्मज्ञ थे, किंतु वाग योग के द्वारा उन्होंने संस्कृत भाषा की जो दुरूहता थी उसको दूर किया। दूसरी विभूति पद्मश्री आचार्य रमाकांत शुक्ल जी, जिनको सब लोग भांति में भारतम, उनका जो लोकप्रिय गीत कविता है, उससे जानते हैं। पद्मश्री आचार्य डॉक्टर रमाकांत शुक्ल जी का हिंदी और संस्कृत साहित्य के लिए बहुत बड़ा योगदान है। उन्होंने कई पुस्तकें लिखी, लेकिन जो सबसे अधिक महत्वपूर्ण बात है वो है उनकी अपनी त्रैमासिक पत्रिका अर्वाचीन संस्कृतम, जिसका वे पिछले 45 सालों से प्रकाशन कर रहे थे। इस पत्रिका के कारण और उनका अपना स्वतंत्र जो संस्कृत पत्रकारिता के लिए योगदान है वो विशेष महत्वपूर्ण है। वे कवि तो थे ही थे, बहुत अच्छे विचारक और लेखक भी थे और संस्कृत को सरल भाषा के रूप में, सरल कविता के रूप में भांति में भारतम के माध्यम से उन्होंने भारत और विदेश में भी संस्कृत कविता को, संस्कृत विद्या को प्रतिष्ठापित किया। इन दोनों महाविभूतियों की पुण्य स्मृति में मैं अपनी विनम्र भावांजलि अर्पित करता हूं।
इसके साथ ही संपन्न होता है Sahitya Bharati का जून महीने का अंक। मनोज माइंडकर
और नवोदिता मिश्रा को अनुमति दीजिए।
नमस्कार।
नमस्कार।